नमस्ते, मैं हूं जयेश दिनानी टीम पेबली से, और मैं लेकर आया हूं आप सबके लिए एक और आसान तरीका जिसकी मदद से आप क्रिएट कर सकेंगे एक social media marketing calendar for your real estate business. तो अगर आप भी हैं एक रियल बिजनेस स्टेट ओनर और आप करते हैं marketing through social media applications like Facebook, Twitter, Instagram और एनीथिंग, तो आप इसे कैसे करते होंगे? आप करते होंगे उसको एक मैनुअल तरीके से, और वो कि यूं आपको जो भी पोस्ट आपके उस एप्लीकेशन के द्वारा सेंड करनी है, आप पहले तो जाते होंगे उस एप्लीकेशन में, उसको कंपोज करते होंगे और देन पोस्ट कर देते होंगे। लेकिन मैं आपको बता दूं, अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो आप कर रहे हैं एक बहुत ही पुराने तरीके का उपयोग, और जो तरीका मैं लेकर आया हूं वो नहीं है पुराना, वो है नया। और वो कि यूं आपको सिंपली करना क्या है, आपको डेटा ऐड करना है आपकी गूगल शीट्स में, जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, इन सब चीजों के लिए, और उसे डेट वाइज ऐड करके रखना है। देन जब भी आपको वो पोस्ट करना होगा वो उन पर्टिकुलर डेट पे ऑटोमेटिकली पोस्ट होता चला जाएगा आपकी सारी Social Media Marketing एप्लीकेशंस पे। और पता है खास बात क्या है? वो खास बात यह है, ऐसा करने के लिए आपको नहीं जरूरत पड़ेगी किसी कोडिंग स्किल्स और प्रोग्रामिंग नॉलेज की, क्योंकि ये सब आप कर पाएंगे through automation using Pabbly Connect, जो कि एक ऑटोमेशन और इंटीग्रेशन का software है। और आप Pabbly Connect की मदद से किन्हीं दो या दो से ज्यादा एप्लीकेशंस के बीच में इंटीग्रेशन सेटअप कर पाते हैं, और वो भी बगैर किसी मैनुअल वर्क के। तो मेरे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप इसको कैसे कर पाएंगे, तो चलिए देखते हैं।
तो प्रोसेस को शुरू करने के लिए आप अपने ब्राउजर पर लिखिए pabbly dot com slash connect slash और फिर एंटर कर दीजिए। ऐसा करते ही ये हमें Pabbly Connect के लैंडिंग पेज पे लेकर आएगा, जहां पर अगर आपने पहले साइन अप नहीं किया है तो please sign up free button का उपयोग करते हुए एक बार फ्री अकाउंट क्रिएट कर लीजिए, और अगर आप पहले से हमारी सर्विसेज का उपयोग कर रहे हैं तो साइन इन पे क्लिक कीजिए। साइन इन पे क्लिक करते ही ये ले आएगा हमें Pabbly के ऑल ऐप सेक्शन पे, जहां पर हम क्लिक करेंगे access now to Pabbly Connect, और ऐसा करते ही हम आ जाएंगे हमारे अकाउंट के डैशबोर्ड पे, जहां पर हमें क्या करना है, एक वर्कफ्लो क्रिएट करना है। तो जैसे ही ये लोड हो जाता है यहाँ पे हम जाएंगे क्रिएट वर्कफ्लो पे और सिंपली उसको ऐसे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पर ये हमें वर्कफ्लो को नाम देने को कह रहा है, तो हम इसको नाम दे देते हैं Social Media Calendar. ओके, आप इसे कोई भी नाम दे सकते हैं। देन मैं क्लिक करूँगा क्रिएट पे, और क्रिएट पे क्लिक करते ही ये मुझे लिया आएगा Pabbly Connect के एक्शन और ट्रिगर विंडो पे, जहां पर ट्रिगर विंडो कहती है जब ऐसा होता है। अब भाई क्या होता है कि जब आप किसी एप्लीकेशन में कोई डेटा रिसीव करते हैं तो यहाँ क्या हो रहा है, डेटा आ रहा है आपके एप्लीकेशन में, तो वो कहलाता है हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन। और एक्शन एप्लीकेशन कहती है तो ऐसा करो। अब भाई क्या करो, जो भी डेटा आप किसी ट्रिगर एप्लीकेशन में रिसीव कर रहे हैं, आप चाहते हैं वो डेटा आपकी किसी दूसरी एप्लीकेशन में चला जाए, तो वो कहलाता है हमारी एक्शन एप्लीकेशन। तो हमारे केस में क्या हो रहा है, हमारे केस में हमने एक Social Media Calendar क्रिएट करके रखा है और उसके थ्रू हम चाहते हैं कि time to time different different applications में वो जो भी हमने डिटेल्स डाली हैं वो पोस्ट होती रहे, राइट। तो सबसे पहले हम लेकिन शुरुआत क्या करेंगे, हम करेंगे स्केड्यूलर से। ओके, स्केड्यूलर पे हम इसलिए क्लिक करेंगे क्योंकि हम चाहते हैं पहले कि भाई कब कब रन करे। अब वो बताता हूँ क्यों। अभी कह रहा है how often you want to run your work flow, तो आप कब चाहते हैं कि आपका वर्क फ्लो को वर्क करवाना, हमेशा, एक बार, रोज़ और डेज़ को वीक में, मंथली, जिस हिसाब से। तो यहाँ पर हमको सेलेक्ट क्या करना है, एवरी डे। हम चाहते हैं कि रोज़ हम ये भाई सेंड करें। और कोई टाइम भी सिलेक्ट करना है हमको, तो हम टाइम ले लेते हैं पाँच बजे का। ओके, सेव कर देते हैं यहाँ पे कि रोज़ पाँच बजे। ओके, then यहाँ सेव हो गया। सेव होने के बाद ये आपको वैल्यू बता रहा है टाइम के हिसाब से, टाइम जोन के हिसाब से कि हाँ भाई रोज़ इस समय ये हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, अब हमारा जो डेटा है वो हमने काय में सेव करके रखा है भाई, वो हमने सेव करके रखा है हमारे गूगल शीट्स में। तो ये रहा वो डेटा, ये पेज हमने बना के रखा है उस नाम से। तो हमारी जो एक्शन एप्लीकेशन होने होगी वो होगी गूगल शीट्स। गूगल शीट्स को हम सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करते हैं एक्शन इवेंट हम सिलेक्ट करेंगे गेट रोज़, क्योंकि वो जो रोज़ है उस पर जो डेटा आता जाएगा हम चाहते हैं वन बाय वन वो हमारी एप्लीकेशन तक पहुंच जाए। ओके, उसको सेलेक्ट करने के बाद हम करेंगे add new connection, then connect with Google Sheets. Google Sheets पे कनेक्ट करने के बाद आप अपना अकाउंट सेलेक्ट कीजिए जिसमें आपने वो क्रिएट करके रखा है। वो सेलेक्ट करने के बाद बस सिंपली कंटिन्यू कर दीजिए। कंटिन्यू पे क्लिक करते ही आप देख सकते हैं इन सेकेंड्स ये ऑथराइजेशन सक्सेसफुल रहा। और ऐसा होने के बाद ये हमें दिखाएगा स्प्रेडशीट का नाम। तो जो भी स्प्रेडशीट है आपकी, जो भी नाम से आपने बनाया है, मैंने क्या नाम से बनाया भाई, मैंने बनाया social media calendar for real estate. तो मैं जाऊंगा यहाँ पे और लिखूंगा social media calendar for real estate. आप भी ऐसे जाके अगर आपके बहुत सारे आपने उसके अंदर स्प्रेडशीट बना रखी है तो आप सेलेक्ट कर लीजिए शीट वन। तो अब देखते हैं यहाँ पर एक सिंगल शीट है, राइट, ज़्यादा इससे ज़्यादा कोई शीट है नहीं, तो वो सिंगल शीट जो है वो यहाँ पर आ गई है। अब बात आती है रेंज की। अब ये रेंज क्या है भाई, enter range of the sheet. तो रेंज मैं आपको बता देता हूँ, रेंज होती है कि जो भी आपने डेटा इसके अंदर फिल किया है, ये तो देखो आपका क्या हो गया कि इस नाम से आपने रखा हुआ है, ये जो फील्ड्स हैं ये तो फील्ड्स हो गई है ना, लेकिन हमको क्या चाहिए, रेंज चाहिए अपनी शीट की। तो रेंज यहाँ से स्टार्ट होती है, तो आप सिंपल इस पर क्लिक कर लीजिए, शिफ्ट दबाने के बाद इसको नीचे करके फिर आगे सिलेक्ट करते जाइए। सिलेक्ट करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ चेंजेस हुए हैं, तो ये बताती है हमें हमारी गूगल शीट की रेंज। तो इसको आप सिंपली कॉपी कर लीजिए, आपको कॉपी करना है, कॉपी करने के बाद आप आइए यहाँ पे और ये रेंज यहाँ पर फिल कर दीजिए। ये आपको एज it is ऐसी ही दिख रही है, राइट, ऐसी है। लेकिन आप अब क्या, मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, ये आगे कहता है हमसे you can use A two dash D to get all filled row. इसके कहने का क्या मतलब, ये सिंपली ये कहना चाहता है भाई ये तो आपने यहाँ तक सेलेक्ट कर ली है कि यहाँ तक, क्योंकि ये फील्ड था डेटा, राइट, ये था वन टू थ्री, इसलिए ई थ्री तक दिखा रहा है। बट अगर आप जैसे ही कोई दूसरा डेटा इसमें ऐड करेंगे, राइट, कि कुछ नया आपने कैप्शन डाला है, नई इमेज, जो भी चीज़ें इसमें डाली है, तो इन फ्यूचर आप चाहते हैं वो बस यहाँ आप ऐड करें और वो पोस्ट होता जाए आपके फेसबुक और ट्विटर के लिए। तो उसके लिए आपको करना क्या है कि आप यहाँ पर वापस आइए और जो तो थ्री है ना, इसको यहाँ पे से रिमूव कर दीजिए, क्योंकि इन फ्यूचर जब भी डेटा ऐड होता जाएगा, जितनी बार और ऐड होता जाएगा तो ये उसको कैप्चर करता जाएगा। तो अब हमें करना है एक सेव एंड टेस्ट रिक्वेस्ट, लेकिन उसके पहले आप इस सिंपल रिस्पॉन्स को बंद करना मत भूलिएगा। इसको आप पहले स्विच ऑफ कीजिए, उसके बाद आप करिएगा एक सेव एंड टेस्ट रिक्वेस्ट, और save and test request पर क्लिक करते ही आप देखिएगा कि ये जो रिस्पॉन्स है उसको कैप्चर कर लेगा, और ये कुछ ऐसा रिस्पॉन्स आया है कि जिसमें वैल्यूज दिखा रहा है डन, रिस्पॉन्स टाइप और रिस्पॉन्स जो रिजल्ट है वो कुछ इस फॉर्मेट में आ रहा है, राइट। ये मिक्सअप है, जो भी आपका डेटा है गूगल शीट में, स्प्रेडशीट में आपकी, उसके अंदर का ये मिक्सअप डेटा आया है। तो अब हमें क्या करना है, हमें इसको इटरेट करना है, राइट। तो हमारी एक्शन अगली एप्लीकेशन होगी इटरेटर बाय पेबली, जो कि एक फ्री टास्क है। इसके लिए पेबली आपको कुछ चार्ज नहीं करता है। जैसे हम स्केड्यूलर क्लीन करते हैं, उसको सिलेक्ट करते ही इसमें जो रिस्पॉन्स रिजल्ट है उसने ऑटोमेटिकली कैप्चर कर लिया भाई इसमें से, है ना। अब ये क्यों उसका इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि भाई आप देख सकते हैं किस तरीके से ये आया है, है ना। अब अगर इस तरीके से डेटा आपको लगता नहीं है कि एक साथ किसी एप्लीकेशन में जा पाएगा, क्योंकि हमने अलग अलग एप्लीकेशन के बीच में इंटीग्रेशन करना है, राइट। तो कभी हमें उसको भेजना है फेसबुक के, के ज़रिए, कभी ट्विटर के ज़रिए, तो उसके लिए हमें ये इटरेट करना पड़ेगा, ठीक है। इटरेटर को सिलेक्ट करेंगे, करेंगे उसके बाद क्या, save and test request, okay. ऐसा करने के बाद अब ये आप देख सकते हैं इसने अलग अलग हमें वैल्यूज़ दे दी। जैसे फेसबुक पोस्ट कैप्शन के लिए अलग चीज़ आ गई है, है ना, और उसका जो भी इमेज है उसका डिटेल्स और ट्विटर पोस्ट वगैरह ये सब आप देख सकते हैं इन्हीं नाम से। हे गाइस और new property in South Mumbai, ये देख रहे हैं। Hey guys your new post for Facebook page for new property. तो ये अलग तरीके से इटरेट होकर अब आ चुकी है, ठीक है। तो इसलिए हमें यूज़ करना है इटरेटर का। अब ऐसा करने के बाद हम एक और एक्शन एप्लीकेशन का इस्तेमाल करेंगे और वो हमारी होने वाली है date time formatter. Okay, date time formatter का क्यों हम उपयोग कर रहे हैं, इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमें करंट डेट निकालनी है, ठीक है, कि किस डेट पे, किस डेट के लिए आपने ये पोस्ट करना चाह रहे हैं। तो करंट डेट की बात हो रही है तो हम क्या सेलेक्ट करेंगे, action event as current date. एक कनेक्शन करेंगे, कनेक्शन करने के बाद ये पहले फॉर्मेट दिखा रहा है, तो अब ये दिखा रहा है ईयर, मंथ और डेज़ का। तो हम इसको पहले चेंज कर लेते हैं डेज़, मंथ और ईयर में, है ना। और टाइम रिस्पॉन्स चाहिए नहीं भाई, हमें कोई टाइम रिस्पॉन्स नहीं चाहिए, तो हम कर देंगे यहाँ पे सेम इंस्टेंट टेस्ट रिक्वेस्ट। और उसके बाद ये जो वैल्यू है हमें यहाँ पे डेट मिल चुकी है, करंट डेट आ चुकी है जिस डेट पे हम इसको कर रहे हैं। ओके, फिर हम क्या करेंगे, हम एक और बार एक एक्शन एप्लीकेशन का इस्तेमाल करेंगे और वो इस बार फिर से होगी डेट टाइम फॉर्मेटर की। अब भाई दोबारा डेट टाइम फॉर्मेटर क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमें निकालना है ड्यूरेशन। ओके, ड्यूरेशन निकालना है दो डेट्स के बीच का, है ना, और वो होना चाहिए क्या, सेम। वो सेम होगा तभी जाकर वो जो रिस्पॉन्सेज है, हम जो पोस्ट है उसको हम करना चाहेंगे फेसबुक और ट्विटर के ज़रिए, ठीक है। तो पहले डेट टाइमर का यूज़ करते हुए आपको निकालना है करंट डेट, करंट डेट निकाल पाएंगे और आपको किस डेट के बीच में भेजना है तो उसके लिए आपको दोबारा इसको सेलेक्ट करना है डेट टाइम फॉर्मेटर को। और इस बार का जो आपका एक्शन इवेंट जो होगा वो होगा डेट ड्यूरेशन कैलकुलेटर। ओके, क्योंकि हमें ड्यूरेशन कैलकुलेट करके निकालनी है और उसके लिए आप जैसे कि उसने पहले हमें फॉर्मेट दिखाया था तो यहाँ पर भी ये हमको फॉर्मेट दिखा रहा है और हमने क्या चूज़ किया था, डेट, मंथ और ईयर में। ओके, तो हम उसको वापस से सिलेक्ट कर लेते हैं। उसको सिलेक्ट करने के बाद अब जो पहली रिक्वायर्ड फील्ड है, enter a date in the form format here. अब वो जो डेट है वो हमने क्या करा था, सबसे पहले हमने इटरेट करके जो डेट निकाली थी, है ना, वो डेट को सिलेक्ट करेंगे। ओके, और ऐसा करने के बाद जो हमने डेट टाइमर से डेट टाइमर फॉर्मेटर का उपयोग करते हुए करंट डेट निकाली थी उसको चूज़ करेंगे, इटरेट करके जो डेट थी और करंट डेट, आज की डेट, क्योंकि आज हम इसको पोस्ट करना चाह रहे हैं, तो इसको हम करेंगे save and send test request. और आप फिर देख पा रहे हैं कि हमने जैसे कि रिस्पांस रिसीव किया है कुछ ऐसे zero zero result year zero result month day zero. इसका क्या मतलब है कि जो हमारी, मैं आपको बता देता हूँ, जो हमारी करंट डेट है और उसके बाद जो डेट उसमें पहले थी, जो हमारे इटरेटर के द्वारा हमने डेट निकाली थी, जिस डेट का हमने ये गूगल शीट में आप देख लीजिए हमने डेट डाल के रखी है, दोनों डेट सेम थी और इन दोनों डेट्स के सेम होने की वजह से जो रिजल्ट है वो कुछ ऐसा आया है, सक्सेसफुल रहा है और ज़ीरो ज़ीरो रहा है। ये कंडीशन ऐसे ही होना चाहिए तभी जाके हमारा आगे वर्कफ्लो काम करेगा। रीज़न क्या, क्योंकि हम क्या चाहते हैं कि भाई एवरी डे ये डेटा पोस्ट होता रहे, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जो ये सक्सेसफुल वैल्यूज़ है ये ज़ीरो होनी पड़ेगी। अगर ये कंडीशन ऐसी फुलफिल नहीं होती है तो क्या होगा, आगे ये वर्कफ्लो हमारा काम नहीं करेगा। लेकिन जहाँ पर यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सक्सेसफुल रहा है और अब हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं कि अब ये पोस्ट हो जाए भाई, कहाँ, फेसबुक, ट्विटर और जो भी एप्लीकेशंस के लिए। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं हमारे Social Media जो कैलेंडर है इसमें अलग-अलग हमने फील्ड्स बना के रखी है। फेसबुक पोस्ट के लिए अलग बना के रखा है, ट्विटर पोस्ट के लिए अलग बना के रखा है, है ना। तो अगर हम डायरेक्टली कोई भी एप्लीकेशन चूज़ करेंगे तो ये कंफ्यूज हो जाएगा कि भाई ये किस में जाना चाहिए डेटा। तो उस कन्फ्यूजन को हटाने के लिए हम यहाँ पर एक और फ्री एक्शन एप्लीकेशन का इस्तेमाल करेंगे और वो इस बार होने वाली है क्या भाई, फिल्टर बाय पेबली, है ना। इसके लिए भी पेबली आपको कुछ भी चार्ज नहीं करता है, तो don't worry. इसको हम यहाँ सेलेक्ट करते हैं, उसके बाद हम यहाँ पर कुछ लेबल सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो लेबल जो होगा, जो लास्ट चीज़ हमने निकाली है हमारे डेट टाइम फॉर्मेटर से, उस पर जाएंगे और उसके बाद स्टार्ट करेंगे कहाँ से, ईयर से, रिजल्ट ईयर और वैल्यू जैसे कि था पहले ज़ीरो, ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। ओके, एक और बार इसको कंडीशन को ऐड करेंगे और यहाँ पर फिर वापस जाएंगे और जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमने जो ईयर है वो सिलेक्ट कर लिया। अब हम क्या करेंगे, मंथ का सिलेक्शन करेंगे, वापस से ज़ीरो डालेंगे और एक और बार ऐड करेंगे हम लेबल। ओके, अब लास्ट क्या होने वाला, ईयर आ गया, मंथ आ गया, तो डेज। ओके, अब वैल्यू यहाँ सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ ये हो चुका है। इसका ये मतलब है कि जब ये ऐसा ही रहेगा, है ना, उसी उस दिन के हिसाब से रहेगा, ज़ीरो रहेगा, इसके बीच में कोई और डेज़ का डिफरेंस नहीं रहेगा, तो ये डायरेक्टली पोस्ट होता जाए। ओके, अब ये हमने यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया है। ये सिलेक्ट करने के बाद हम क्या करेंगे, करेंगे सेव एंड टेस्ट रिक्वेस्ट। और सेव एंड टेस्ट रिक्वेस्ट करने के बाद देखिए आप कंडीशन ट्रू हुई कि हाँ भाई ठीक है, अब जब भी ऐसा रहेगा तो हम इसको कंटिन्यूसली पोस्ट करते जाएंगे आपके गूगल शीट से जो भी डेटा है उसको। देन हम एक और एक्शन एप्लीकेशन यहाँ चूज़ करेंगे और इस बार वो होने वाली है क्या भाई, फेसबुक, फेसबुक पेजेस। ओके, तो हमने ये फेसबुक पेजेस को यहाँ सिलेक्ट कर लिया। अब हमारा एक्शन इवेंट क्या होने वाला है भाई, क्रिएट पेज फोटो। ओके, क्योंकि क्या है भाई, हमारे Social Media Calendar के अंदर इसमें क्या है, इमेजेस के बारे में बात आ रही है। तो क्रिएट पेज फोटो पे हम क्लिक करेंगे, उसके बाद करेंगे कनेक्ट। ओके, और उसके बाद करेंगे add new connection, connect with Facebook pages, और उस पर क्लिक करते ही आप देख पाएंगे कि जैसे कि मैंने यहाँ पर हमारा फेसबुक का जो अकाउंट है पहले से लॉगिन कर रखा है, तो ऑटोमेटिकली ये इन सेकंड्स कनेक्शन हो चुका है। अब यहाँ पर ये बात कर रहा है सेलेक्ट करने के लिए आपका पेज, तो मेरा जो पेज है वो मैं आपको पहले बता देता हूँ। ये रहा मेरा फेसबुक अकाउंट, इसके अंदर कुछ मैंने पेजेस क्रिएट कर रखे हैं, उसमें से एक है सत्या रियल स्टेट करके। ओके, तो ये पेज मैंने यहाँ पर रखा है और उसको मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ, सत्या रियल स्टेट, ये यहाँ मिल गया है। इसको मैंने क्लिक कर लिया। क्लिक करते ही जो उसका एक्सेस टोकन वगैरह ये सब खुद ही कैप्चर कर लेगा, हमें उसमें कुछ करना नहीं है। अब हमें सेलेक्ट करना है फोटो का यूआरएल, है ना, ये रिक्वायर्ड है। अभी हमें भाई कहाँ से मिलेगा, तो ये हमें निकालना है इटरेटर से। ओके, इटरेटर से क्योंकि इटरेट करके ही हमने जो डेटा है वो एक एक करके निकाला था। तो यहाँ पर हमें क्या निकालना है, इसका फोटो यूआरएल। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सेलेक्ट फेसबुक पोस्ट इमेज। उसका सिलेक्शन करने के बाद हमें यहाँ पे सेलेक्ट करना है डिस्क्रिप्शन। अब डिस्क्रिप्शन भी आपको कहाँ से मिलेगा भाई, इटरेटर से मिलेगा, और वो है फेसबुक पोस्ट कैप्शन, है ना। ये रहा हमारा कैप्शन, ये हमारा इमेज यूआरएल। और अब हम क्या करेंगे, save and send test request. जैसे ही save and send test request पर हम क्लिक करेंगे, ये ऑटोमेटिकली पोस्ट हो जाएगा हमारे रियल स्टेट पेज पे। ओके, ये मैंने सेलेक्ट किया और आप देखिएगा जैसे ही ये रिसीव होगा हमें रिस्पॉन्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये आईडी बता रहा है, पोस्ट रिस्पॉन्स बता रहा है, तो ये हमारे फेसबुक पे आ जाएगा। तो यहाँ हम जाएंगे सिंपली इसको एक बार रिफ़्रेश करेंगे और रिफ़्रेश करने के बाद आप देख सकते हैं जस्ट नाउ यहाँ पर ये जो है रिस्पॉन्स यहाँ पर आ चुका है फेसबुक का। ओके, तो ऐसे ही अब हम वापस जाएंगे और क्या करेंगे हम, अब हमारी दूसरी एप्लीकेशन को हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे जिसमें हम ये पोस्ट करना चाहते हैं, और वो आप सब लोग जानते हैं वो क्या है, वो है ट्विटर। ओके, तो अगली एप्लीकेशन जो है हमारी वो ट्विटर को हम सिलेक्ट कर लेते हैं। ट्विटर को सिलेक्ट करने के बाद हमारा एक्शन इवेंट क्या होने वाला है भाई, अब ये होने वाला है create tweet with media. Okay, हम करेंगे अब एक कनेक्शन। कनेक्शन करने के बाद add new connection, add new connection के बाद हम क्या करेंगे, कनेक्ट विद ट्विटर। और आप देख सकते हैं यहाँ पर ये ऑथराइजेशन के लिए कह रहा है, ऑथराइज ऐप पे हम क्लिक करेंगे और ये ऑथराइजेशन सक्सेसफुल रहा। इसका भी यही रीज़न है क्योंकि मैं पहले इसको लॉगिन करके बैठा हूँ। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर ये बोल रहा है मैसेज जो है वो आप भाई रिक्वायर्ड मैसेज है वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए। तो वो क्या होने वाला है, हम जाएंगे हमारे इटरेटर में और थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे और जो हमारा जो मैसेज है वो यहाँ से हम सिलेक्ट करेंगे और वो होने वाला है क्या, ट्विटर पोस्ट कैप्शन। उसको सेलेक्ट करने के बाद मीडिया फाइल यूआरएल। अब यहाँ फाइल यूआरएल मीडिया की बात आ रही है तो जाहिर सी बात है भाई जो भी इमेज वगैरह है ये उसके बारे में बात कर रहा है। तो हम क्या सेलेक्ट कर लेंगे, ट्विटर पोस्ट इमेज, उसको सेलेक्ट करेंगे और आगे बढ़ेंगे। अब बात आ रही है भाई मीडिया कैटेगरी की, है ना। मीडिया कैटेगरी क्या है, इमेज, वो यहाँ पर ऑटोमेटिकली दिखा रहा है तो आपको और कुछ सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। अब सिंपली क्या करेंगे हम save and send test request, अब जैसे करेंगे हम हमारे ट्विटर पे भी ये रिस्पॉन्स भाई रिसीव कर पाएंगे। तो चलते हैं save and send test request कर, और उसके बाद वो बता रहा है लेबल करके कि हाँ भाई ये रिस्पॉन्स आपके ट्विटर तक पहुँच गया है। तो चलते हैं हमारे ट्विटर अकाउंट पे। ये रहा मेरे ट्विटर का डैशबोर्ड, यहाँ पर मैं इसको एक बार रिफ़्रेश करता हूँ। ओके, रिफ़्रेश जैसे ही करेंगे आप देख सकते हैं हमें ये रिस्पॉन्स मिला है, ये जो आज की डेट का है, और ये अभी यहाँ पर रिस्पॉन्स आ चुका है। तो आप जब देखा आपने कैसे सिंपली हमारे Pabbly Connect के द्वारा ये सारी चीज़ें पॉसिबल हो पाई। तो अब क्या होगा, अब जब भी यहाँ पर कोई नया डेट, अब जैसे नेक्स्ट डेट की बात आ रही है राइट, कि आप सेवन्थ को क्या डालना चाह रहे हैं, और जो भी फेसबुक आपका कैप्शन है, पोस्ट इमेज है, आप खाली यहाँ एक बार फिल कर दीजिए भाई। और वो जो उस टाइम पे, जैसे हमने जो टाइम सेलेक्ट किया था मैं आपको बता देता हूँ, हमारा जो टाइम सिलेक्शन क्या हुआ था वो हुआ था हाँ पाँच बजे का, पाँच बजे रोज़ पाँच बजे ये पोस्ट वहाँ पर होता चला जाएगा। आप कोई भी टाइम इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं एक बार आपको जल्दी जल्दी बता देता हूँ कि हमें करना क्या है, ताकि आपको कोई कन्फ्यूजन ना रहे कि भाई क्या क्या बताया। एक बार अब मैं एक बार में बता दीजिए, है ना। तो उसके लिए सबसे पहले सब चीज़ों को मैं मिनिमाइज़ कर लेता हूँ। ओके, मिनिमाइज़ करने के बाद मैं शुरू करूँगा आपको बताना कि कैसे आप भी ये पॉसिबल कर पाएंगे। तो उसके लिए आपको सिंपली करना क्या है, आपको जाना है आपके अकाउंट के डैशबोर्ड सेक्शन पे, वहाँ पर आपको क्रिएट वर्कफ्लो करनी है, उस वर्कफ्लो को कोई नाम देना है। नाम देने के बाद आप आ जाएंगे ट्रिगर और एक्शन स्टेप की तरफ पे। तो ट्रिगर आप सिलेक्ट करेंगे as a scheduler, scheduler by Pabbly, और how often you want वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। जैसे मुझे तो भाई रोज़ भेजना है तो मैंने वो सिलेक्ट कर लिया है। टाइम, जो भी टाइम है, उसके बाद करने के बाद आपको करना है सेव। ऐसा करने के बाद आपको सेलेक्ट करना है आपके गूगल शीट्स को जिसमें आपने डेटा डाल के रखा है। गूगल शीट को आप जैसे सेलेक्ट करेंगे आपको एक्शन इवेंट सेलेक्ट करना है, गेट रो, जो भी रोज़ है उसका डेटा आता चले जाए। स्प्रेडशीट में फिर आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे जो भी उसका नाम था वो वाली शीट और रेंज, वो कैसे सेलेक्ट करते हैं मैंने आपको बता दिया है। उसको करेंगे save, save and send test request करने के बाद जो है जो रिस्पॉन्स है आपका वो यहाँ पर आ जाएगा। किस तरीके से, एरे फॉर्मेट में। लेकिन एक चीज़ इस बीच में मैंने आपको बताई, जो सिंपल रिस्पॉन्स है ये इसका बटन ऑन रहता है तो उसको आपको ऑफ करना है पहले, फिर ही save and send test request करना है। वो करने के बाद हम इस्तेमाल करेंगे इटरेटर का। इटरेटर का उपयोग करते हुए जो एरे फॉर्मेट है उससे हम ये इस तरीके से कुछ डेटा निकाल लेंगे अलग अलग तरीके से। ओके, ये आ जाएगा। उसको आने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक और एक्शन एप्लीकेशन का इस्तेमाल करेंगे, वो है डेट टाइम फॉर्मेटर, और उससे हमारी करंट डेट निकाल लेंगे।
करंट डेट निकालने के बाद सेम एंड टेस्ट रिक्वेस्ट करेंगे, वो यहाँ पे वैल्यू आ जाएगी। फिर हमें ड्यूरेशन निकालना है हमारी करंट डेट और आगे की डेट का, जो कि होना चाहिए क्या भाई, ज़ीरो, सेम डेट का होना चाहिए। तो एक और बार हम यहाँ पे डेट टाइम फॉर्मेटर का इस्तेमाल करेंगे, लेकिन इस बार एक्शन इवेंट क्या होगी, डेट ड्यूरेशन कैलकुलेटर, क्योंकि हम ड्यूरेशन कैलकुलेट कर रहे हैं। फिर फॉर्म फॉर्मेट जो है हमारे फॉर्म फॉर्मेट है उसको हम सिलेक्ट कर लेंगे यहाँ पे इस तरीके से कुछ। देन जो डेट है, तो एक चीज़ का लेकिन चीज़ में ध्यान रखिएगा कि ये जो स्लैश में आया हुआ है, राइट, जो आपकी डेट है स्लैश में चल रही है तो सब स्लैश में ही होना चाहिए। अगर आपने कहीं पे कुछ, जैसे मैं आपको बताता हूँ कि आप गए हैं, आ, मैं आपको ये इसमें गए तो ये स्लैश में बता रहा है, राइट, लेकिन अगर आपने आपका जो डेट फॉर्मेट है उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है डैश फॉर्मेट में, तो ये यहाँ पर काम नहीं करेगा। तो देखिएगा अगर ये डैश डैश चल रहा है तो सभी डैश डैश होना चाहिए, नहीं कि ना कि स्लैश। ओके, ऐसा करने के बाद सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट और जो हमारा वैल्यूज़ है सक्सेसफुल बता रही है, क्योंकि क्या है हम रेगुलर इंटरवल्स में उसको भेजना चाह रहे हैं, तो यहाँ पर ये ज़ीरो आना चाहिए रिजल्ट। ज़ीरो तो आ गए हैं भाई, लेकिन हम अलग अलग एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर एक ही एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर रहे होते तो यहाँ पर हम फिल्टर का इस्तेमाल नहीं करते, लेकिन फिल्टर का उपयोग करते हुए खास बात यह है कि हम अलग अलग जैसे फेसबुक हो गया, ट्विटर हो गया, एप्लीकेशन हो गए, उनको डेटा भेज पाएंगे। फिल्टर का इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पे जो ईयर्स, मंथ्स, डेज को हम लेबल सेलेक्ट करेंगे जो कि इक्वल टू होना चाहिए ज़ीरो। फिर हमारी जो कंडीशन है वो ट्रू रहेगी, यहाँ पर वैल्यू रहेगी सक्सेसफुल। और ऐसा होने के बाद ये हमें सेलेक्ट करना है क्या, आपकी फेसबुक पेज को, क्योंकि सबसे पहले मैंने यहाँ पे फेसबुक पेज के लिए ही डाला है, है ना, वो सिलेक्ट करा। उसके बाद वो हमारा एक्शन इवेंट क्या हुआ, create page photo. Page photo को सिलेक्ट करना है क्योंकि भाई आप फोटो सेंड कर रहे हैं वहाँ पे। यहाँ सेलेक्ट करेंगे पेज, उसके बाद एक्सेस टोकन ऑटोमेटिकली आ जाएगा। आपको खाली फोटो का यूआरएल निकालना है इटरेटर के द्वारा, डिस्क्रिप्शन भी आपको इटरेटर में मिल जाएगा। सेव एंड टेस्ट रिक्वेस्ट करेंगे और ये पहुँच जाएगा आपके फेसबुक पेज पे। ओके, देन हम सेलेक्ट करेंगे एक और एक्शन एप्लीकेशन ऐसे ट्विटर, और उसका इवेंट होगा क्रिएट ट्वीट विथ मीडिया, है ना। ट्वीट तो क्या है भाई आपकी ये रही और उसकी मीडिया, वो आप भी मैप कर लीजिएगा इटरेटर के द्वारा, है ना। उसके बाद करिएगा सेव एंड टेस्ट रिक्वेस्ट, तो वो भी पहुंच जाएगी। और एक और ख़ास बात कि मैंने एक वर्क फ्लो जो कि सेम इसी तरीके से दिखती है, उसका लिंक मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के साथ मैंने ऐड कर दिया है, ताकि आप उसको इस्तेमाल करते हुए आप भी सेम वर्क फ्लो का यूज़ कर पाएंगे।
तो था ना आसान। और ऐसे ही आसान ऑटोमेशंस के वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो उसे लाइक जरूर कीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा शेयर भी कीजिएगा। और अगर आपके मन में कोई सवाल तो वो हमें बता दीजिए forum dot Pabbly dot com पे। और एक बार हमारी प्राइसिंग लिंक भी जरूर देखिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।